एमपी के चतरपुर जिले के खजुराहो थाना अंतरगत अकॉना में युवक की अंधी हत्या का एसपी ने प्रेस कॉन्फरेंस कर किया खुलासा पुरानी रंजिश की वजह से युवक लक्षन कुश्वाह की सब्बल मार कर हुई थी हत्या हत्या के बाद म्रतक का शव भूसे के धेर में छिपा कर हो गए थे आरोपी फरार शराब पार्टी के दौरार म्रतक का आरोपियों से हुआ था विवाद पूर्व में आरोपी पक्ष के लोगों द्वारा की जा चुकी है म्रतक के पिता की हत्या इसी मामले पर विवाद होने पर दोनों आरोपियों ने बीती रोज की थी लक्षमर कुश्वाह की हत्या दोनों आरोपी गिरफतार दोनों आरोपियों पर पहले से हैं मामले दर्ज खजुराहो थाना पुलस की कारेवाही जारी है एक 17 तारिक को घटना हुई थी अकोना चौकी खजुराओ के अंतरगत जहां पर एक पूसे के डेर में एक डेड़ बॉडी मिली थी जो सत्तिपुरा गाउं के लक्षमन कुश्वा की थी हमारी टीम ने तकाल उसका सञ्यान लेकर के इन्वेस्टिकेशन प्रारम किया और इन्वेस्टिकेशन में पाया की घटना के समय मृतक दो व्यक्तियों के साथ में बैठा था शराब का सेवन कर रहा था उस समय पूर्व में इन्ही के परिवार में एक घटना घटी तुई थी जिसमें मृतक के ही पिता की मृत्यू आरोपियों के पक्ष के द्वारा की गई थी उस संबंद को लेकर के इनका विवाद हुआ और उस विवाद में जो आरोपी हैं दिवाकर परियार और ब्रजमन क इन दौनों ने सब्बल से वार करके लक्षमन कुश्वा की हत्या कर दी यह जो दौनों आरोपिया इन पर पूरूफ से भी अपराद हैं एक पर चार अपराद हैं तो यह आलतन अपराद हैं और हमारी टीम विशेशकर हुपेंद्र आरक्षक और टी आई खज्राहू और SDP इन लोगों ने अच्छा उसमें मैनत करके एक ही दिन के अंदर गटना को पूरा ट्रेस किया है